एक बड़ी ट्रेजिडी ये हुई न्यूक्लियर एनर्जी के सिलसिले में कि ये वो उस वक्त शुरू हुआ इस पे काम जबकि दुनिया में बहुत सारे प्रॉब्लम चल रहे थे और सबसे बड़ा प्रॉब्लम था जर्मनी का। जर्मनी पहली वर्ल्ड वॉर हार चुका था और उसकी वजह से उसको बहुत सारे पैसे सब लोगों को, सारे यूरोप को देने पड़ रहे थे, तो उसकी वजह से जर्मनी इकानमी बिल्कुल कोलैप्स हो गई थी। तो उन्होंने फिर वो जब एकदम कोलैप्स हो गई तो फिर नेशनलिज्म जो शुरू हुआ वो नाजीज़म से, फिर हिटलर से, तो वो सारी चीज़ें फिर वो बिल्कुल उसका डायरेक्शन मुख्तलिफ हो गया। सारा मकसद ये हो गया था कि वो बिल्कुल रेवोल्यूशन था ना। रेवोल्यूशन का मतलब है कि नहीं, हम कुछ पैसे नहीं देंगे किसी को भी वापस, अगर लेना है तो ले लो, लेना है तो लेने वाली बात नहीं, बल्कि उन्होंने इतनी टेक्नोलॉजी अपनी डेवलप कर ली थी कि वो उन्होंने फिर बाहर जाना शुरू किया। तमाम दूसरों की ऑक्यूपेशन, सारा स्कैंडिनेविया, ईस्टर्न यूरोप वगैरह सब की वो जो कहानी है जो मैं अभी नहीं सुनाऊंगा, लेकिन ये कि वो सारी कहानी शुरू हो गई थी। तो इसका मतलब ये कि जो एनर्जी की बात की, जब एनरिको फर्मी ने, लीजा माइटनर ने, ऑटो हान ने, इन सब ने जब एनर्जी की बात की तो उनके सबके कान खड़े हो गए कि इस एनर्जी को क्या बम के तौर पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है। हालांकि एनरिको फर्मी का मकसद ये था, एनरिको फर्मी इटालियन था ऑब्वियसली, लेकिन इटली में भी मुसोलिनी वगैरह आ गए थे, तो वो भी फाशिस्ट, तो वो भी हो गई थी कंट्री पूरी। तो वो उनका मकसद थे कि किसी तरीके से इस एनर्जी को फिर ट्रांसफ़र करें इलेक्ट्रिसिटी के अंदर, ताकि लोगों की ज़रूरत ज़रूरियात पूरी हो जाए। लेकिन वो सारा जो अटेंशन था वो डाइवर्ट हो गया एटॉमिक बम के अंदर। सारी दुनिया में पता चल गया कि जर्मनी जो है वो एटॉमिक बम बना रहा है। एक आदमी था जिसका नाम था लियो सिलार्ड, ये हंगरी से था। हंगरी में तो आपको पता होगा हंगरी की कहानी के काफ़ी उन्होंने जर्मन ने काफ़ी सारा वहाँ पे लोगों को मारा था। ये जो जूस वाले केस था, पोलैंड, हंगरी वगैरह, ईस्टर्न ईस्ट यूरोप में तो बहुत सारे ten million Jews were killed around that time. तो ये लियो सिलार्ड भी था, ये भी ज्यू था। एनरिको फर्मी, लियो सिलार्ड, आइंस्टाइन वगैरह सब ज्यूज़ हैं। तो इनको इन ये ये हंगरी हंगरी से भागे, लंदन गए, लंदन से भाग के अमेरिका आए, अमेरिका आए तो उन्होंने जाके आइंस्टाइन से मुलाकात की। उन्होंने कहा जी मुझे पता चला है बहुत अच्छे वसूख की ज़राए से कि जो जर्मनी है वो this is this close to making an atomic bomb. ये सारी कहानी तो आइंस्टाइन को पता थी, आइंस्टाइन तो सारा काम ही एनर्जी और मास वगैरह के इंटरेक्शन पे करते थे। तो वो सारी एनरिको फर्मी वाली कहानी वो सबको पता था कि बिल्कुल इतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि इसको यहाँ से बम बनाने में बस एक स्टेप बाकी है। तो उन्होंने उस वक्त जो रूजवेल्ट उसका प्रेसिडेंट होता था। दो प्रेसिडेंट हैं इस स्टोरी में इन्वॉल्व, रूजवेल्ट और ट्रूमैन। तो रूजवेल्ट उसमें इन्वॉल्व था, उनके पास उन्होंने ख़त लिखा। ये ख़त था उन्होंने जो आइंस्टाइन ने रूजवेल्ट को लिखा था कि भाई ये काम हो रहा है जर्मनी में, अगर हम पीछे रह गए तो बहुत नुकसान हो जाएगा सब लोगों को। आइंस्टाइन को इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था वर्ल्ड पॉलिटिक्स के ऊपर इस वक्त, लेकिन यकीनन उनको अंदाज़ा था कि कुछ ना कुछ इसके बहुत ख़तरनाक हो सकती है इस बात को अगर जर्मन के हाथ में सारे काम चला जाए। तो उन्होंने ख़त लिखा उन्होंने, तो वो उसका बहुत ही लूक वार्म जवाब रूजवेल्ट की तरफ से आया था कि हाँ आ, मैंने कुछ लोगों को इस पर लगाया, इस पर अभी सोचेंगे, ये पाँच हज़ार डॉलर ले लो या थोड़ी बहुत रकम जो उन्होंने दी थी। उन्होंने कहा अच्छा आप थोड़ा सा काम शुरू करें इस पर तो देखें क्या हो सकता है। It was almost a rebuke कि भाई ऐसी कोई बात नहीं है, हमें कोई दिलचस्पी नहीं। उस वक्त इन्वॉल्व नहीं था, आपको पता होगा उस वक्त अमेरिका वर्ल्ड वॉर के अंदर ये ईस्ट ईस्ट कोस्ट वाला, हवाई वाला, जापान वाला केस अभी शुरू नहीं हुआ था वहाँ पे, तो इतनी ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था। और बाकी बाकी कुछ ऐसे फोर्सेस भी थे अमेरिका में जो बिल्कुल pro German, pro Nazi forces, ये सारे फोर्ड वगैरह जो बड़े बड़े ताजिर थे वो सब उनसे मिले हुए थे। तो उन्होंने भी सब ने इस तरह एडवाइस किया कि अभी इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, अपना अपना उनको यूरोप को भुगतने दें जो भुगतना है, इवेंचुअली वो they will decide what to do about it. लेकिन ये काम फिर बढ़ता गया। तो लियो सिलार्ड ने फिर दोबारा आइंस्टाइन को लिखा कि अब तो बहुत ही गंभीर सिचुएशन हो गई है और इस वक्त अगर हम कुछ नहीं करेंगे तो कुछ भी हो सकता है। अच्छा, उस वक्त जो डर था वो इस बात का डर नहीं था कि एटॉमिक बम बन जाएगा, डर ये था कि ये अगर इस किस्म की कोई फॉर एग्जांपल न्यूक्लियर, कोई ऐसी न्यूक्लियर फ्यूल वगैरह जो होता है, यूरेनियम की कोई वो होगी, तो उसको अगर फ़र्क कीजिए एक किसी किश्ती में भर के भी अगर न्यूयॉर्क के पास करीब ला के एक्सप्लोड किया जाए तो जो उससे निकलेगा एक्सप्लोजन से सामान, उससे तो सारी पूरी न्यू न्यूयॉर्क की सिटी तबाह हो सकती है। काफ़ी बड़ा उसका ख़दशा था। ये जब हम आगे जाके न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन की बात करेंगे तो उसमें ये फिर दोबारा बात सामने आएगी। तो उनको ये ख़तरा था, अगर बम बन गया तो वो तो खैर और भी बड़ी बात है। तो उन्होंने सब मिलजुल के फिर उन्होंने ये कहा कि फिर उनकी समझ में आई कि प्रेसिडेंट रूजवेल्ट के उन्होंने सारे एडवाइज़र वगैरह से बात की, उन्होंने कहा हाँ यकीनन कोई ऐसी बात है कि जिसको हमें दोबारा चेक करना चाहिए। और फिर उन्होंने एक पूरी ऑर्गेनाइजेशन तश्कील की। ये सारी तफसीलात तो आपको इसमें नज़र आ जाएंगी कि क्या क्या है, लेकिन आउटकम उसकी ये है कि एक उन्होंने एक प्रोजेक्ट फिर तश्कील किया जिसका नाम मैनहट्टन प्रोजेक्ट है, जो हम आपको आगे जाके दूसरे मॉड्यूल में बताएंगे। और मैनहट्टन का ताल्लुक क्या था? मैनहट्टन जो है न्यूयॉर्क का एक हिस्सा है। मैनहट्टन का सिर्फ ताल्लुक ये था कि वहाँ पे एक मीटिंग जो पहली हुई थी इस मैनहट्टन प्रोजेक्ट की कि क्या क्या करना चाहिए और किन किन लोगों को इन्वॉल्व करना चाहिए, वो हुआ। वो एक वजह से। दूसरी वजह है कि इस सारे काम के लिए बहुत सारी और दरकार थी, मतलब बहुत सारे यूरेनियम का ख़ाम माल दरकार था। वो जब बाहर से आया वो चेकोस्लोवाकिया से आता था उस ज़माने में, और उस वक्त तक कि चेकोस्लोवाकिया बिल्कुल तकरीबन कॉन्कर होने ही वाला था नाज़ियों हिटलर की फोर्सेस से। लेकिन इस वक्त उतना था कि वहाँ से काफ़ी सारी ओर आती थी और वो जो ओर थी ना, वो इसी होटल जिसमें ये सारी मीटिंग होती थी उसी के बेसमेंट के अंदर वो जमा होती रहती थी। तो इस वजह से उसका नाम मैनहट्टन प्रोजेक्ट पड़ गया। सारा काम तो अब जब मैं आगे जाके बताऊंगा कि लॉस एलमस में हुआ था, तो तो वो तो पूरी बड़ी बहुत बड़ी लैब है जिसके बारे में सारा बताऊंगा। लेकिन लीडरशिप को चूज़ करना, जैसे ओपनहाइमर वगैरह को इन्वॉल्व करना इसके अंदर, वो सारा काम यहाँ मैनहट्टन प्रोजेक्ट के स्टार्ट के अंदर न्यूयॉर्क से शुरू हुआ और सारे मुल्क में फैला, जिसकी तफसील बात मैं आगे जाके बताऊंगा।